सर फरोसी की तमन्ना, सर फरोसी की तमन्ना, अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना, बाजवे कातिल में है हलो दोस्तो आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार पंकर्ज स्टेडी सेंटर में दोस्तो मैं हूं मितलेस और आज हम आपको पढ़ाने वाले हैं गौस की सहायता से कुलाम के नियम की प्राप्ति कैसे होता है बच्चो आईए देखते हैं कैसे इसको हम नियम को प्राप्त करते हैं अगर आप गौस के थियोरम को नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स एक कीजिए वहाँ पे आपको इसका लिंक मिल जाएगा बच्चो ठीक है तो आईए देखते हैं क्या है आईए दोस्तो देखते हैं क्या है सबसे पहले समझे इन सारे चीज़ाँ को लिखा है माना की बिंदू आवेश Q1 से आर दूरी पर कोई एक बिंदू आवेश है यहां समझे यह अपना एक बिंदू आवेश Q1 है ठीक है और इस बिंदू आवेश से आर दूरी पर आर दूरी पर कोई एक अलपान्स छेत्र DS लिया गया है क्या बोला जा रहा है जान से समझे माना कि बिंदु आविस Q1 से आरदूरी पर अलपान्स छेत्र डी एस है ये वाला अपना अलपान्स छेत्र डी एस है और इस डी एस पर हमें क्या करना है बच्चो विद्युद छेत्र की तिब्रता ग्याद करनी है ठीक है? यहाँ पर ये चीज होगा थम वो जो Q दिख रहा है आपको यहाँ पर जो Q दिख रहा है इस Q को वृत का कैंदर बना करके और इस दूरी को इसका रेडियस मान करके एक गौसियन प्रिष्ट बनाते हैं क्या करते हैं बच्चो एक गौसियन प्रिष्ट बनाते हैं देखिए लिख दिये सारा चीज़न क्यू को कैंडर एवं आर को तिरिजिया मानकर एक गोलाकार गोसियन प्रिष्ट बनाया देखिए बारीकी से एक एक चीज़न समझिये माना कि कोई एक बिंदू आवेस आर दूरी पर एक अलपान स्चेत्र डियस है क्लियर अब यहां पर क्या है क्यों को हम मान लिए कैंडर क्यों को कैंडर एवं आर को रेडियस मान करके एक गोलाकार गोसियन प्रिष्ट बना दिये एक गोलाकार गोसियन सत्थ हम बना दिये एक चीज़ बच्चों और अध्यान देने योग ये बात है क्या है यहां पे कि यहां पे छेत्र सदीस और विद्यूत छेत्र दोनों का दिशा समान है दिख रहा है ना दोनों का दिशा इधर की ओर ये दोनों का दिशा यहां पे समान है बच्चो क्लियर अब यहां पे आपको समझना है कि वैद्यूत flux से क्या होता है हम बच्छो पढ़ा रखे हैं व्यद्ध flux के बारे में देख लिजए जाकर के बहुत डीप में समझाए हैं देखें वैद्ध flux को V से रिपरजेंड करते हैं और V equal to हो जाता है इंटीग्रेट है vector e into ds जब इसको दो component अभी अब में तोडते हैं तो यह हो जाएगा बच्चो E ds cos theta E ds cos theta हो जाएगा बच्चो यहाँ पे theta का value जो है 0 degree हो जाएगा तो अगर हम इसको integrate के बाहर करेंगे तो phi equal to E ds निकल जाएगा क्या निकल जाएगा बच्चो E ds निकल जाएगा अब यहाँ पे क्या करना है समझी अध्यान से यहाँ पे यह जो ds दिख रहा है ना बच्चो यह ds क्या है तो यह Gaussian priest का चित्रफल है यह क्या है बच्चो चित्रफल तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं phi equal to E गुना क्या लिखेंगे Gaussian priest का चित्रफल तो आपको पता है कि गोला का चित्रफल कितना होता है तो गोला का जो चित्रफल होता है डारेक्ट मान पूट कर देते हैं 4 pi r square होता है क्या होता है बच्चो गोला का जो चित्रफल होता है 4 pi r square होता है यहां तक चीज़ा क्लियर हुआ बच्चो अब हम इसी को बना देते हैं समीकरन 1 इसको बना दिये क्या समीकरन 1 बना दिये अब लिखेंगे एक लाइन पुना है पुना है लिखेंगे और आप लोग हमें बताईए गौस ठ्योरम से क्या पढ़े हैं आप लोग गौस के प्रमे से गौस प्रमे से क्या होता है फॉर्मूला जरह आप लोग हमें बताईए कमेंट बॉक्स में बताईए क्या होता है बच्चो हम पढ़ा रखे हैं गौस का ठ्योरम तो बच्चो गौस का थ्योरम होता है फाई इक्वल टू फाई इक्वल टू क्यू बाइपसालेन नॉन्ट यह होता है इसका विएंज़ब होता है ना बच्चो क्या है गौस थ्योरम तो किसी बंद प्रिष्ट से गुजरने वाली कुल विद्धूती फलक्स कुल विद्धूती फलक्सों की जो है ना उसका जो उसमें जो कुल विद्धूती फलक्सों की कुल संख्या है वो प्रिष्ट के भीतर इस्थित आवेश का one by epsilon गुना होता है तो ये जो आवेश है इसका one by epsilon गुना होता है अगर उसको हम पढ़ा चुके हैं आप description box से कीजिए या नीचे देखें लिंक मिलेगा आपको कहीं ने गई तो यह है गौस के त्योरम से अब यहां पे हम क्या करेंगे बच्चो इसको बना देते हैं समीकरण 2 हम इसको समीकरण 2 बना देते हैं अब यहां पे करना क्या है समीकरण 1st एवं समीकरण 2nd से दोनों को देखें ध्यान से देखें दोनों का LHS बराबर LHS LHS दोनों का 5 5 है जब LHS बराबर तो RHS भी एक दुसरे का बराबर हो जाएगा न बच्चो तो यहाँ पे यहाँ क्या लिख सकते हैं तो यहाँ पे लिख सकते हैं E into E into 4 pi r square अब बराबर हो जाएगा q by epsilon naught हो जाएगा न बच्चो LHS बराबर तो LHS भी बराबर कर दिये हम यहाँ पे इसको भी बराबर कर दिये अब जब यह बराबर हो जाएगा तब यहाँ से E आप free कर लिजे तो यहाँ से अगर हम E को free करेंगे बच्चो तो E बराबर क्या हो जाएगा आप हमें बताइए E बराबर क्या हो जाएगा ये वाला बटे में जाएगा मतलब एक बटे देखिए ध्यान से देखिए इसको हम क्या लिख सकते हैं इस प्रकाल से लिख सकते हैं 4 pi r square r square i into qy epsilon लिख सकते हैं बच्चो qy epsilon not लिख सकते हैं चीजें के लिए अब इसको देखिए ध्यान से समझना है बच्चो हम यहां से लिख सकते हैं इसलिए e बराबर 1 by 4 pi देखिए ये r को हम इधर कर देते हैं ये epsilon not को इधर ले आते हैं तो यहां 4 pi epsilon not into q by r square हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं तो इसको बना देते हैं हम समिकरं 3 इसको बना देते हैं क्या बच्चो समिकरं 3 चीजा के लिए इसको बना दिये समिकरं 3 अब थोड़ा आप इसका screenshot ले लिजे काम आएगा आपको ठीक है बच्चो अब हम थोड़ा सा use करते हैं screenshot उबीद करते ले लिए होंगे देखिए अब हम थोड़ा सा और इसका calculate करते हैं और एक line में आ जाएगा ध्यान दीजे दोस्तों क्या कहना चाह रहा हैं अब आपको करना क्या है एक line लिखना है यहाँ पे क्या लिखना है यदी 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 अलपांस छेत्र पर कोई अन्य आवेश क्यूटू हो तो क्यूटू हो तो देखें हम क्या किये दोस्तों हम क्या किये यहाँ पे समझना है एक मिनट यदी अलपांस यदी अलपांस छेत्र अलपांस छेत्र पर कोई अन्य आवेश क्यूटू हो यहाँ पे हम क्या किये क्यूटू आवेश रखें अब ठीके बच्चों यहां पर हम क्या रखे Q2 आविश रखे तब क्या हो जाएगा इस पर क्रियासील तब Q2 पर तो Q2 पर क्रियासील बल क्रियासील वैद्यूत बल वैद्यूत बल F बराबर क्या हो जाएगा बच्चों? क्या हो जाएगा ध्यां से समझें F बराबर F बराबर ध्यां से हम लिखते हैं भीशिये F बराबर E इंटो Q2 हो जाएगा न बच्चों? तो F बराबर E का महन आप समिकरण तीन से यूज कर लीजिए एक आमान आप समिकरन तीन से पूट कर देंगे तो क्या हो जगा 1 by 4 5 epsilon 0 into Q यहां देखे Q जो यूज हो राता है यहां पर Q1 है हर जगा Q1 Q1 होगा तो यह हो गया Q1 और यह वाला गुना में है Q2 Q2 by R स्क्वाइर क्या यही कुलाम का नियम था बचो क्या यही अपना कुलाम का नियम है अप लोग ज़रा ध्यान से देख करके बताएए F equal to 1 by 4 5 epsilon 0 into Q1 into Q2 by R स्क्वाइर क्या यही अपना कुलाम का नियम है तो बच्चो बिलकुल सही यह अपना क्या है यह अपना कुलाम का नियम आ चुका है तो उमीद करते हैं आपको यह कुलाम का नियम समझ में आ गया होगा कैसे प्राप्त करते हैं दोस्तो वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक करना वीडियो को लाइक करना और इस परकार का लेटेस्ट वीडियो के लिए आप इस चैनल को सस्क्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे की इस परकार का नोटिफिकेशन आप तक तुरंद पहुँच जाएगा ठीक है बच्चो तो मिलते हैं फिर इस इसके नेक्स्ट पार्ट में तब तक के लिए भाई को दीजिये इजाजत नमस्कार बच्चो